Welcome दोस्तों, home tricks and tips channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि गाड़ी के dash board पर जो खाने पीने के तेल वगैरह के या कोई भी तरीके के दाग लग जाते हैं या ये हल्का सा वाइट वाइट दिखने लगता है, कहीं कहीं गंदगी आ जाती, तो इसको हम कैसे साफ कर सकते हैं और वो भी कोई ऐसे चीज से जो कि हम ऑलरेडी अदर चीजों में यूज करते हैं। तो दोस्तों, यदि आपके पास घर में ये यूज करने वाला कॉलिन हो, जो कि मैंने एक वीडियो में बताया था एलईडी की स्क्रीन वगैरह, यदि ये आपके पास हो तो ये दाग के लिए भी है। यदि आपके dash board वगैरह पर या कहीं पे खाने पीने के दाग लग गए हैं या ऐसे दाग लग गए हों जो छूट ना रहे हों, तो आप इसको dash board पर भी यूज कर सकते हैं, dash board पर यूज कर सकते हैं और ग्लास पर भी। जैसे आपके ये कोई मिरर टाइप का ग्लास है, जैसे इसमें ये कुछ छोटे छोटे हल्के से दाग दिख रहे हैं उस तरफ से आगे, तो आप उन पर भी ये कॉलिन यूज कर सकते हैं, कोई भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाएगा। और ये dash board को साफ करने के लिए बता रहा हूं मैं, ना कि शाइन के लिए। क्या होता है दोस्तों कि जब भी हम कोई भी गाड़ी में पॉलिश कराते हैं तो कुछ दाग ऐसे लगे रह जाते हैं और जो वॉश करने वाले रहते हैं, जो धोने वाले रहते हैं, उसी दाग के ऊपर से पॉलिश कर देते हैं, तो वो दाग तो दिखते ही हैं और वो परमानेंटली हो जाते हैं। पॉलिश होने के बाद उनको निकालने का तरीका नहीं रहता। तो इसलिए आप ये कॉलिन का यूज कर सकते हैं। कॉलिन से मैं आपको बता देता हूँ, मैंने कुछ ये सामने टिश्यू पेपर भी रखे हुए हैं, आप इन, आप देख सकते हैं कि मैं कैसे यूज करूंगा। तो सबसे पहले आप कॉलिन को बेहतरीन इस तरीके से dash board पे कर लीजिए थोड़ा सा। इस तरीके से करने के बाद आप ये टिश्यू पेपर ले सकते हैं तो बस टिश्यू पेपर से हल्के से घिसते रहिए। क्या है, टिश्यू पेपर का अपने आप थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा, जो डस्ट वाला कलर रहेगा वो कलर आ जाएगा और dash board के जो भी दाग हैं पूरे क्लियर ही तरीके से साफ हो जाएंगे। टिश्यू पेपर का इसलिए मैं कहता हूं जिसमें कि dash board पर कोई भी प्रकार का स्क्रैच ना आए। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके का हो गया है। तो ये बहुत ही अच्छी चीज है। एक तो अपने पास अवेलेबल भी रहती है घर में और भी अदर चीजों में यूज हो, हो सकती है। क्या है, कुछ लोग dash board को पॉलिश कराने के लिए, कुछ कराने के लिए अलग से पैसे देने होते हैं, तो आप ये कॉलिन घर पे लेके आए तो ये हल्की सी साइन भी देता है कॉलिन। यदि आप इससे साफ करने के बाद पॉलिश ना भी करें तब भी आपकी गाड़ी के बारे में कोई ये नहीं कह सकता कि ये साफ नहीं है। मैं तो इसी से करते आ रहा हूँ, अभी तक तो मुझे कोई नुकसान नहीं हुआ है कि भाई कोई dash board कहीं से खराब हुआ है कुछ हो। बहुत ही अच्छा लगता है इससे साफ करने के बाद। तो मैं भी यही आप लोगों को सलाह दूंगा कि आप भी ज्यादा पैसा खर्च ना करें, बढ़िया कॉलिन का यूज करें। ये dash board के लिए भी बढ़िया है और कोई भी दाग छुटाने के लिए और हल्की सी साइन के लिए भी। तो आपने दोस्तों देखे होंगे अपने और भी जो वीडियो रहे होंगे, अपने चैनल का मुख्य उद्देश्य है कि पैसे भी बचें और कुछ चीजों को अपन मल्टीपल कैसे यूज कर सकते हैं कहाँ कहाँ पर। तो मेरा यही उद्देश्य आपको बताने कि कॉलिन से आप ये भी साफ कर सकते हैं। और आपके जो कई बार होता है ये जो ग्लास दिखाई दे रहा है आपको, मैं आपको बताता हूँ, जैसे ये ये अंदर तरफ़ से कई बार क्या डस्ट रहती है तो देखिए मैं थोड़ा सा आपको डेमो दे के बताता हूँ। ये कॉलिन से आप अंदर की डस्ट भी साफ़ कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये भी थोड़ा हल्का सा पीला सा हो गया गंदा। तो इस तरीके से आप आपके अंदर के कांच की ग्लास की डस्ट, बाहर की और dash board को भी कॉलिन से साफ़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो को वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब का बटन आपको दोस्तों वीडियो के नीचे मिलेगा, आप इसको सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब का कोई भी पैसा नहीं लगेगा, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ़ कॉस्ट है। और मैं इस तरीके के वीडियो लेकर आता रहता हूं, तो इस वीडियो को वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।